नमस्कार दोस्तों, BABA AYURVEDA में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे शीघ्र पतन में बरगद के दूध के प्रयोग के बारे में और जानेंगे इस योग के और क्या-क्या फ़ायदे हैं, यह किन लोगों के लिए नुकसानदेह है, इसका कालक्रम क्या है। साथ ही जानेंगे कुछ सावधानियों के बारे में जो आपकी समस्या व योग के लिए अत्यंत आवश्यक है। दोस्तों, शीघ्र पतन की बात करें तो आयुर्वेद में इसके आपको बहुत से उपचार मिलेंगे, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर गांव या शहर में आपको बरगद का पेड़ मिले, पर फिर भी मैं इस योग को शीघ्र पतन के इलाज में सबसे शीर्ष पर रखता हूँ। हालांकि इस योग का इस्तेमाल मैंने शीघ्र पतन के लिए नहीं किया था, पर फिर भी इस योग के जो परिणाम देखने को मिले वो वास्तव में असरदार और कायाकल्प थे। वहीं दूसरी तरफ हम बात करें शीघ्र पतन के कारण के बारे में, तो दुनिया के किसी भी डॉक्टर के पास इसका सटीक कारण नहीं मिलेगा। वो इसे आपकी दिमागी कमजोरी, शारीरिक कमजोरी और खान-पान से जोड़कर आपको महंगी दवा पकड़ा देगा और आपकी यह समस्या कुछ दिन तक तो ठीक रहेगी, पर जैसे-जैसे समय बीतेगा शीघ्र पतन आपके शरीर पर फिर से कब्जा करने लगेगा। आयुर्वेद में शीघ्र पतन के जो इलाज है उनसे शीघ्र पतन पर काफ़ी हद और काफ़ी समय तक रोक लगाने के साथ-साथ इसे जड़ से भी ख़त्म किया जा सकता है, बशर्ते आयुर्वेद के नियम जरूर अपनाएं। बरगद का दूध इस्तेमाल करने के लिए आपको पतासों की ज़रूरत पड़ेगी। पतासे चाशनी से बनाए जाते हैं। अगर आपको पतासे उपलब्ध नहीं हो पाते हैं तो आप शक्कर या फिर खांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपको चार पतासे चाहिए और चारों पतासों को सिरे से फोड़ना है और इनमें बरगद की कोपल तोड़ने पर निकलने वाले दूध की पाँच-पाँच बूंदें डालनी है और बारी-बारी पतासों में दूध की बूंदें डालकर साथ के साथ पतासों को खा लेना है। विधि आप वीडियो में देख सकते हैं। इस योग के कुछ नियम हैं, जैसे यह योग सिर्फ सुबह सूरज उगने से पहले ही करें। योग करने के एक घंटे बाद तक कुछ ना खाए पिए। जब आपकी समस्या खत्म हो जाए तो इसका प्रयोग बंद कर दे। खटाई वाली चीज़ें भूल कर भी नहीं खानी है और साथ ही ना के बराबर मैथुन व काम क्रिया करें। यह योग 16 वर्ष से पहले और 40 वर्ष के बाद प्रयोग में नहीं लाना चाहिए। 40 वर्ष के बाद बरगद के फल प्रयोग करने चाहिए।
और जिनको बीते एक महीने में कोई बीमारी थी या इलाज चला हो या वर्तमान में कोई इलाज चल रहा हो, वह इस योग का प्रयोग ना करे। बरगद का यह शक्तिशाली योग उन सभी को करना चाहिए जिनको शीघ्र पतन की समस्या है, धातु गिरती है, स्वपन दोष की शिकायत है, वीर्य में शुक्राणुओं की कमी है, जो दिन भर मेहनत का काम करते हैं, शारीरिक कमजोरी होने पर कोर पावर बढ़ाने में और सेक्स संबंधी कोई भी परेशानी हो तब भी इस योग का प्रयोग कर सकते हैं। बरगद का योग इन सभी समस्याओं में अचूक काम करता है। तो दोस्तों, बरगद के दूध की यह जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर मन में कोई सवाल है या तर्क है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए। जय हिंद, जय आयुर्वेद।